नमस्कार आप देख रहे हैं डीबी लाइब देज़ डालते इस वक्त की पड़ी खबरों पर घाडी वर तनाफ खत्म करने के लिए प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने की उच्छ स्तरिय बैठक मोधी ने लोगों से की शांती की अपील राज्य सरकार को हर संबब मदद का दिया भरोसा घाटी में अब तक 30 लोगों की मौत 1500 से ज़्यादा लोग जखनी बुरानवानी की मौत को लेकर पाकिस्तान के दखल पर अमेरिका की दो टूक कहा ये भारत का आंत्रिक मामला विकास स्वरूप ने भी दिखाए कड़े तेवर कहा भारत के मामले में दखल ना दे पाक जम्मू से लेकर पंजाब तक सीमा पर गुसपैट की कोशिशे तेज, कठुआ सामबा और अजनाला सेक्टर में बीएसेफ ने गुसपैटियों को खदेडा सूत्रों के मुताबिक अभी भी कई आतंकी गुसपैट की फिराक में कश्मेर इंसा परशिफ सेना का बीजेपी पर हमला मुकपत्र सामना में पूछा महभूबा को घाटी की कमान सौप कर बीजेपी ने गलती तो नहीं की उत्रागण में रातो रात अटाए गई घोडे शक्तिमान की प्रतिमा सूत्रों के मुताबिक जोतिश की सलहा पर सीम ने हटवाई प्रतिमा यूपी में कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष निर्मल खत्री ने दिया इस्तीफा आज हो सकता है नए अध्यक्ष का एलान कॉंग्रेस ला सकती है ब्रामर शहरा बुलिटन की शुरुआत करते हैं जम्मू कश्मीर के साथ जहां बुरहानवानी की मौत के बाद हालात तनावपूर बने हुए हैं और अब इससे निपटने के लिए खुद प्रधान मंतरी नरेंद्र मूधी ने कमान समभाली है आज स्वदेश लोटते ही पीम मोधी ने उच्सतरिय बैठक की जिसमें जम्मू कश्मीर के हालात की समिक्षा की गई कश्मीर में चार दिनों से हो रहे हिंसक प्रधर्शन पर आला अधिकारियों ने पीम मोधी को रिपोर्ट दी है वही पीम ने घाटी में शांती बनाये रखने की अपील की है साधी पीम ने अश्वासन दिया है कि केंद्र सरकार, राजसरकार को हर संभव मदद मुहया कराईगी इस वैड़क में ग्रैमंत्री राजनाच सिंग, मनोहर परिकर, अरुनजेटली, सुश्मा स्वराज और शीर्ष सुरक्षा अधिकारी मौजूद रहे कश्मीर में जारी हिंसा के चलते, आज राजनाच सिंग ने अपना अमेरिकी कारिकरम भी रद कर दिया है 17 से 22 जुलाई तक राजनाच सिंग अमेरिका दौरे पर जाने वाले थे वह राजनाच सिंग ने मुसलिम धर्म गुरूँ से भी मुलाकात की आपको बता दे कि कश्मीर में जारी हिंसा में अब तक 30 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है वहीं 1500 से ज्यादा लोग जखमी है हालातों के मद्दे नजर अनंतनाक, कुलगाम, शोपियां और पुलवामा जिरों में पूरी तरह कर्फियू लगा दिया गया है, जबकि 12 मुला, सोपोर और कुपवाडा के कुछ हिलाकों में कर्फियू है रुक करते अगली खबर का कश्मीर में जारी हिंसा पर पाकिस्तान लगातार दखल दे रहा है लेकिन अब अमेरिका ने पाक को ऐसा ना करने की नसीहती है अमेरिका ने कहा है कि कश्मीर भारत का आंतरिक मामला है और सभी पक्षों को वानी के मारे जाने के बाद घाटी में भड़के तानाफ का शांतिपून समाधान निकालने की कोशिश करनी चाहिए अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता जॉन किर्भी ने कहा कि हमने कश्मीर में भारतिय बलो और प्रदर्शनकारियों के बीच जड़पो की खबरे सुनी है और हम हिंसा से चिंतिध हैं हम सभी पक्षों को शांतिपून समाधान ढूंडने की दिशा में काम करने को प्रुटसाहिद करते हैं वह दूसरे तरफ विदेश मंत्राले के प्रवक्ता विकास्वरूप ने भी कड़ा रुख अक्तियार करते हुए कहा कि भारत के मामले में दखलना दे पाकिस्तान आतंक्वाद पाकिस्तान का ही एजंडा है आपको वता दिकी कल पाक पियम नवास शरीफ ने वानी की मौत पर हैरानी जताई थी इसके बाद पाकिस्तान की और से भी कहा गया था कि वो कश्मीर का मुद्धा अंतराश्ट्रे मंच पर उठाएगा रुप करते अगली खबर का एक तरफ जम्मू में हालात तनावपोन बने हुए हैं तो वही सीमा पार से गुसपैट की घटनाय थमने का नाम नहीं ले रही जम्मू से लेकर पंजाब तक गुसपैट की कोशिश की गई लेकिन ब्यसफ के जवानों ने मुस्तैदी दिखाते हुए आतंकियों की सभी कोशिशे नाकाम कर दे पंजाब के अजनाला सेक्टर में ब्यसफ ने तीन पाकिस्तानी गुसपैट्यों को मार किराया ये तीनों आज सुभा शाहकूर पोस्ट से गुसपैट करने की फिरात में थे इसे पहले सोमवार को भी जम्मू के कटकवा में हीरा नगर एरिया के अंतराश्ट्रे बॉर्डर पर ब्यसफ जवानों ने चार से पांच लशकर आतंकियों को खदेडा था ये आतंकी भारी संख्या में हत्यारों के साथ भारत में घुसना चाहते थे सुत्रों के मताबिक हर आतंकी के पास 30-40 किलोग्राम का बैक था लेकिन ब्यसफ के मुस्तैदी की वज़ा से इन्हें वापस लोटना पड़ा खुफिया सुत्र बताते हैं कि सीमा पार पाकिस्तानी एरिये में लॉंचिंग पैड पर आतंकी मौजूद है खुफिया रिपोर्ट की माने तो जो इंटरसेप्ट पर कॉल आ रहे हैं वो भारत के लिए चिंता जनक है चलते हैं अगली खबर पर कश्मीर में जारी तनाफ के बीच अब बीजेपी की सहयोगी पार्टी शिफसेना ने एक बार फिर हमला बोला है शिफसेना ने अपने मुकपतर सामना में लिखा है कि कश्मीर की वर्तमान स्थिती राष्ट्र सुरक्षा के लिए धोका दायक है क्या महबूबा मुफ्ती के हातों में कश्मीर घाटी की कमान देकर बीजेपी ने गलती तो नहीं की सामना में लिखा है कि मौजूदा हालात देखकर लग रहा है कि कश्मीर का सवाल पहले की तुलना में और ज्यादा उलच किया है मैबुवा मुफ्ती उपर उपर से शान्ती का हावान कर रही है फिर भी बुर्हान वानी के बारे में उनकी निश्चित भूमिका क्या है यह जानना जरूरी है साथी सामना में यह भी लिखा है कि कश्मीर में जो आग लगी है इसकी आँच देश को लग रही है इधर अयोध्या में राम मंदिर निर्मान बनवाने की खोशना हुई उसके पहले कश्मीर की अमरनात यात्रा शान्ती से संपन हो जाए जो चल रहा है वह भयंकर है तो सामना में बीजेवी पर चमकर प्रहार किया गया है और अब खबर उत्राखंकी जहां मृत घोडे शक्तिमान की प्रतिमा को लेकर एक बार फिर सियासत शुरू हो गई है धैरदुन के रिस्पनाच चौक पर तीन दिन पहले शक्तिमान की प्रतिमा लगवाई गई और अब रातों रातों से हटा लिया गया है ऐसा क्यों हुआ ये किसी को समझ में नहीं आ रहा लेकिन इसके पीछे जो बात सामने आ रही है वो वाक कई हैरान करने वाली है बताये जा रहे है कि राज़े के मुख्यमंतरी हरीश रावत को जोतिश ने शक्तिमान की इस प्रतिमा को हटाने की सलहादी थी जिसके बाद मूर्ती को आनन-फानन में हटाया गया आपको वतादी की राज्ये के मुख्य विपक्षिदल बीजीबी ने भी CM पर राजनीती करने का आरोप लगाया था इसे पहले रावत सरकार ने देहरादूल विधान सभा के पास रिस्पना चौक का नाम खोड़े शक्तीमान को समर्पित करते हुए शक्तीमान चौक कर दिया था इसी चौक पर शक्तीमान की प्रतिमा लगाई गई थी आपको वदादे की 14 मार्च को विधान सभा के सामने वीजबी के प्रदर्शन के दौरान उत्तराकंट पुलिस के घोड़े शक्तीमान का पै तूट गया था और 20 अप्रल को सकी मौत हो गई थी बीजबी विधायक गड़ेश जोशी पर घोड़े की टांग तोड़ने का आरोप लगा था और 18 मार्च को इस आरोप में जोशी को गिरफतार भी किया गया था और अब बात उत्तर प्रदेश की सियासत की जहां आज प्रदेश के कॉंग्रेस अध्यक्ष निर्मल खत्री ने अपने पत से इस्तीफा दे दिया है सुत्रों के माने तो निर्मल खत्री ने पार्टी अध्यक्ष सुनिया गांधी को अपना इस्तीफा भेज दिया है आपको बता दे कि चुनावी जादूगर प्रशांत किशोर ने कॉंग्रेस को अपने परंपरागद वोट बैंक ब्रामण और मुस्लिम पर ध्यान के इंदरित करने की सलहा दी थी जिसके बाद गुलाब नभी आजाद को यूपी कॉंग्रेस का प्रभारी नियुक्त किया गय कर दूँ कर दोटार भुलाबू ने कर दोटार थालाब नभी कॉंगर प्रशाद